नमस्कार, MLS News Life में आप समिदर्शिकों का स्वागत है कानपूर में 12 कतल, गुंडों ने 18 साल की महिला और पोती को गोली मारी उत्तरपादेश की कानपूर में बदमशों ने एक रुद्ध महिला और उसकी पोती को गोली मार कर हद्या कर दी इस दोरे कतल की वादाच से लोग सद्मे में है पुलिस के मुताबी घट्य की ये घटना चकेरी इलाके में हुई है पुलिस ने बताए कि जीस पुर्ध महिला को गोली मारी गई है उसकी उम्र असी साल की है जबकि उसके मौद उसकी पोती की उम्र तेरा साल है बदमाशों ने दोनों को गोली मार दी पुलिस ने कहा है कि दोनों शवों को कोस्पाटम के लिए अस्पताल भेज दिया गया है कानपूर के SSP अनत्य देव सिंग ने समाचर एजनसी एनाय को कहा कि पहली नजर में ये हद्द्या का मामला लगता है SSP अनत्य देव सिंग ने कहा कि घट्ना में मारी गई महिला और नाबाली की भालचा सापित करनी की कोशिश की जा रही है पुलिस ने आजपास के इलाके में घट्ना की सूचना दे दी है MNS News लाइक की खबरे देखने के लिए आज जी प्ले स्टोर से MNS हिंदी एफ डाउनलोड कीजे और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजे धन्यवाद